Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys आज का जो मैं टॉपिक लेकर आया हूँ वो लेकर आया हूँ मैं हेयर Smoothening के बारे में। हेयर Smoothening में गाइस मैं करके नहीं दिखाने वाला हूँ। अगर आपको हेयर Smoothening की वीडियो देखनी है प्रॉपर बेसिक से तो उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप जाके मेरी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। मैं आज उस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। अगर गाइस आप हेयर Smoothening करते हो, हेयर Smoothening अगर आप करते हो और आपके पास कलर Treated Hair आ जाते हैं या हाईलाइटेड हेयर आ जाते हैं, उनमें ओमरे सोमरे बालियाज फोलियाज कुछ भी मतलब बालों में उनके कलर है। हमें ये डर लगता है गाइस अगर बालों पे हम Smoothening कर गए तो बालों में ड्राइनेस बहुत ज़्यादा आ जाती है और बालों में जो हाईलाइटेड हेयर होता है वो श्रिंक कर जाता है, जंप कर जाता है, वो बाल मतलब पूरी तरह से बंद हो जाता है। आपको गाइस मैं इस थ्योरी में बताने वाला हूँ, अगर आप पर कलर Treated Hair आ जाए तो आप उन बालों पर हेयर Smoothening कैसे कर सकते हैं। गाइस वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा, बस आपको मैं ये चीज़ बताने वाला हूँ। कुछ प्रोडक्ट ऐसे दे रखे हैं कंपनियों ने जो आप इसको यूज़ करके Smoothening को कर सकते हो और आपके बाल ना श्रिंक होगा, ना ड्राइनेस आएगी बालों में, ना, ना बाल बंद होंगे। तो आपको क्या करना है गाइस, पहले मैं प्रोडक्ट्स के नाम बता देता हूँ। जैसे कि वेला में आता है, वेला में आता है Pre treatment, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। पम्प ट्रीटमेंट बोलते हैं इसको, पम्प Pre treatment, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इस Schwarzkopf में आता है प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट फिक्स स्ट्रेट। ये गाइस बैलेंस रखता है बालों के पीएच को और बालों को प्रोटेक्ट करता है। और लॉरियल में भी आता है गाइस, मैं आपको स्क्रीन पर इसलिए दिखा रहा हूँ गाइस आके आपको कोई कंफ्यूजन ना होए, और इनको यूज़ करना भी आपको मैं आगे बताने वाला हूँ। लॉरियल में आता है गाइस, Pre treatment के नाम से ही आता है, और उनको Pre treatment क्यों कहा जाता है मैं ये भी आपको बताऊँगा। एक्सटेंसो में आता है, जो लॉरियल की क्रीम आती है एक्सटेंसो, उसी के नाम से आता है। और रह गया गाइस हमारा मैट्रिक्स, सबने अपने Pre treatment बना रखे हैं गाइस। मैट्रिक्स में आता है बूस्टर के नाम से आता है, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ऑरेंज कलर का होता है। इसकी जो नोज़ल होती है पॉइंटेड होती है, इसको लगाने में ईजिली, बहुत ईजीली लग जाता है। तो इसको कैसे यूज़ करना है Smoothening में ताकि आपका बाल ड्राई भी ना हो और आपका Smoothening का रिजल्ट भी अच्छा आ जाए। तो गाइस आप ये कलर Treated Hair पे नहीं, आप ये जो बाल बड़े थिन होते हैं, लगता है आपको कि आप Smoothening कर रहे हैं तो एंड्स पर जो ड्राइनेस आ जाती है क्योंकि थिन होता है। एक हमारा जो स्कैल्प होता है गाइस, बोन हमारा सबसे पहले स्कैल्प से ब्रेक होता है, then हमारा जो एंड्स होता है, क्योंकि एंड्स जो हमारे होते हैं बहुत ज़्यादा थिन होते हैं और स्कैल्प पर हीट होती है, इस कारण हमारे बोन यहाँ के ज़्यादा जल्दी ब्रेक होता है। तो गाइस हम इनको एंड्स पर भी यूज़ कर सकते हैं, वर्जन हेयर पर। अगर क्लाइंट के बाल थिन है या बालों में ज़्यादा ड्राइनेस है और बाल पोरस बहुत ज़्यादा है कि आपको लगता है बालों में ड्राइनेस आ सकती है, तो आप गाइस इनको Pre treatment क्यों कहा जाता है? गाइस इसको इसलिए कहा जाता है स्मूथनिंग से पहले ये ट्रीटमेंट कर रहे हैं, तो इसका नाम इसलिए Pre treatment दिया गया है। तो इसको कैसे यूज़ करते हैं गाइस, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा और ना इस वीडियो में आपको मैं स्मूथनिंग करना सिखा रहा हूँ, क्योंकि स्मूथनिंग की वीडियो मैंने डीपली बेसिक से वीडियो बना रखी है। इसमें से आपको मैं ये प्रोडक्ट यूज़ करना सिखाऊंगा ताकि आप कलर Treated Hair पर अच्छे से यूज़ कर सके। तो सबसे आप पहले आप स्मूथनिंग करने से पहले आप क्या करते हैं, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा गाइस। हेड वॉश, दूसरा करते हैं आप towel dry. Guys towel dry करते हैं, then आप तीसरा जो करते हैं फोर्थ सेक्शन निकालते हैं। Then आप क्या करते हैं, फर्स्ट जो क्रीम होती है स्मूथनिंग की अप्लाई, ठीक है, बॉन्ड ब्रेक के लिए, बॉन्ड को ब्रेक के लिए। लेकिन आपको फर्स्ट क्रीम लगाने से पहले गाइस, फर्स्ट क्रीम लगाने से पहले, ये तो नॉर्मल तरीका हो गया, फर्स्ट क्रीम लगाने से पहले जो आपका तीसरा स्टेप होगा वो आपका हो जाएगा गाइस इन ट्रीटमेंट को यूज़ करने के लिए। अगर आपने टॉवल ड्राई कर लिए, जैसे ही थोड़े थोड़े बाल गीले हैं, वेट हेयर है, उन पे क्या करना है, इसमें से कोई भी आप पर अवेलेबल हो, कोई सा भी आपके पॉकेट फ़ैन या कम रेंज में आप यूज़ करना चाहते हो, मैट्रिक्स का बूस्टर यूज़ कर सकते हैं आप। इसको जहाँ कलर वाले बाल है, मान लीजिए कलर ऊपर क्लाइंट के बाल हैं, ये इतने वर्जन हेयर, नीचे कलर आ गया है, तो इन हेयर पे आप अगर मैट्रिक्स का बूस्टर यूज़ करना है तो ये बूस्टर आप आराम से लगा दें पूरे बालों पर। में आता है लोरियल और Schwarzkopf में आता है, उसको आप स्प्रे की तरह यूज़ कर सकते हैं। आप इन पे स्प्रे कर दें बालों पर जहाँ कलर वाले बाल है। Then आप अपनी पूरी क्रीम लगाते हुए आते हो, then इस पर स्प्रे कर देते हैं, then आप इस पर क्रीम लगा सकते हैं। और गाइस आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर जो आपको क्रीम लगानी है, आपको Schwarzkopf का 0 नंबर और लॉरियल का वेरी रेसिस्टेंट ये सब नहीं लगानी है, आपको क्रीम माइल्ड लगानी है। मैं आपको एक ही सजेशन दूंगा, अगर बाल ज़्यादा ड्राइनेस है, ज़्यादा केमिकल Treated Hair है, तो गाइस आप क्या करें, मैट्रिक्स में Optisculpt के नाम से आता है, Optisculpt, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इस इसमें भी कैटेगरी आती है रेसिस्टेंट, नॉर्मल, सेंसिटाइज। आपको यूज़ करना है सेंसिटाइज, जो ग्रीन पट्टी में लिखा हुआ है, वो ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा रिजल्ट मिलने वाला है और आपको बाल जलने का, बंद होने का कोई ख़तरा नहीं होगा। आपको क्या करना है, टॉवल ड्राई करके इन Pre treatment को यूज़ कर लेना है। यूज़ मैंने आपको बता दिया, कलर वाले बालों पे अच्छे से इमल्सीफाई कर लेना, लगा देना नॉर्मल जैसे स्पा लगाते हो। Then आपको फर्स्ट क्रीम अप्लाई करनी है, आपका हो जाएगा बॉन्ड ब्रेक। गाइस ये Pre treatment क्या होता है, एक आर्टिफिशियल लेयर चढ़ाता है कलर Treated Hair पे। जब तक ये लेयर टूटती है ना, जब तक आपका ऊपर का बॉन्ड टूट जाता है, और जब ये लेयर टूटती है तब ये अंदर अटैक करता है, जब तक आपका पूरा प्रोसेस हो जाता है। तो एक आर्टिफिशियल लेयर चढ़ाता है, बालों को प्रोटेक्ट करता है और बालों को बंद नहीं होने देता। चौथा आपको क्या करना है, रिंस कर लेना है।
वैसे गाइस रिंस में मैं कहता हूँ कि कभी भी खाली रिंस करना है और बालों में मास्क नहीं लगाना है। इस सिचुएशन में आपको थोड़ा सा मास्क लेना है और बालों पे लगाना है, देन रिंस करना है, क्योंकि बाल ज़्यादा सेंसिटिव थे। ठीक है गाइस, बालों का पीएच इसमें बहुत ज़्यादा अनबैलेंस हो जाता है। देन पांचवा आपको वही आपको देन आपको ड्राई करके आइनिंग करनी है। ठीक है, blow dry plus ironing, then आपको न्यूट्रलाइजर लगा लेना है। गाइस मैं आपको बता दूं न्यूट्रलाइजर इसका अलग आता है। अगर आप ऑप्टी स्कैल्पिंग की सर्विस कर रहे हो तो इसका न्यूट्रलाइजर गाइस अलग आता है, आप वही यूज़ कीजिएगा। Schwarzkopf का यूज़ कर रहे हो तो दो नंबर क्रीम यूज़ करिएगा, जीरो एक दो इसमें आती है, और मैट्रिक्स में भी आती है नॉर्मल रेसिस्टेंट, आप नॉर्मल यूज़ करिएगा। लोरियल में अगर यूज़ करना चाहते हो तो आप उसमें भी नॉर्मल यूज़ करिएगा। अगर आपका ज़्यादा बाल ड्राइनेस है, ज़्यादा केमिकल वाला बाल है, ब्लीच बहुत ज़्यादा बार हो रखी है और क्लाइंट को सिर्फ रिजल्ट चाहिए, उन आपने मना कर दिया कि मैम आपके बाल बंद हो सकते हैं लेकिन उन्हें चाहिए, तो आप ऑप्टी स्कैल्प ही यूज़ करिएगा गाइस। ठीक है गाइस, न्यूट्रलाइजर लगा लेना, इसका न्यूट्रलाइजर बहुत ज़्यादा माइल्ड होता है। देन आपको क्या कर लेना है गाइस, मास्क लगा लेना है, न्यूट्रलाइजर का वो रिंस करके मास्क लगा लेना है। वही गाइस स्मूथनिंग मैंने शॉर्टकट में बताई, आपको करने आती है, बस मैं Pre treatment बता रहा था कि उससे कैसे यूज़ करते हैं। मैंने बता दिया जब कलर वाले बाल है इनको वहीं यूज़ करना है, ये वहाँ वर्जन हेयर पे नहीं लगाना गाइस, क्योंकि बॉन्ड फिर आपका बहुत ज़्यादा टाइम लेगा ब्रेक होने में, क्योंकि उस पर भी एक आर्टिफिशियल लेयर चढ़ा देगा। जब क्रीम इस लेयर को तोड़ेगी तब आपके क्यूटिकल्स खुलेगा, तब आपके वो कोटेक्स में जाएगी। तो इसलिए आपको सिर्फ ये स्प्रे और ये जो बूस्टर है वहीं यूज़ करना है जहाँ पर केमिकल वाले बाल हैं। इतनी सारी कैटेगरी में इसलिए बता दिया, इसमें से आप कोई सा भी एक यूज़ करना है गाइस, सिर्फ एक ही यूज़ करना है। ठीक है गाइस, आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and don't forget to press the bell icon.